बेंगलोर के रामेश्वरम कैफे में हुए blast की बाबत जांच एजेंसियों का आरंभिक तौर पर मानना है कि आईडी में जिस विस्फोटक का यूज किया गया वो विस्फोटक बाजारों में आसानी से उपलब्ध हो जाता है। ये भी माना जा रहा है कि इस विस्फोट के पहले कैफे की पूरी तरह से रैकी की गई होगी और हमलावर ने उस स्थान को चुना जहां पर बहुत कम लोग आते थे। अब जांच एजेंसियों ने rameshwaram cafe blast की जांच में तार से तार जोड़ने शुरू कर दिए हैं और इन तार से तार जोड़ने की बाबत अब उस रूट को भी चिन्हित किया जा रहा है जहां से संभवतः हमलावर कैफे में घुसा होगा। हमलावर ने अपनी पहचान छुपाने के लिए पूरी तरह से तकनीक का सहारा लिया था, जिसके तहत वो जानता था कि इस पूरे कैफे में सीसीटीवी लगे हुए हैं जहां उसका चेहरा आसानी से आ सकता है। लिहाजा उसने अपने चेहरे को छुपाने के लिए हर संभव उपाय किए थे। साथ ही इस आईडी में जिस विस्फोटक का यूज किया गया उसमें आरंभिक तौर पर माना जा रहा है कि उसमें अमोनियम नाइट्रेट, सल्फर नाइट्रेट समेत गन पाउडर का इस्तेमाल किया गया होगा। ये सारे केमिकल बाजार में आसानी से मिल जाते हैं। जांच एजेंसियों का आरंभिक तौर पर यह भी मानना है कि इस पूरी घटना के पीछे आतंकवादी संगठन इस्लामिक स्टेट से जुड़े लोग हो सकते हैं, क्योंकि इसके पहले भी बंगलौर में जो बम धमाके हुए उसमें भी ऐसे ही एकदम सिमिलर तरीके से बम धमाके हुए थे और उसमें भी बाजार में मिलने वाले केमिकल के जरिए ही विस्फोट किया गया था। जांच एजेंसियों का आरंभिक तौर पर मानना है कि इस जगह पर विस्फोट करने के पहले पूरी तरह से रैकी की गई होगी। ये देखा गया होगा कि किस समय वहां भीड़ होती है, किस समय कितने लोग वहां जुटते हैं और सबसे बड़ी बात यह कि वहां पर इस कैफे में कई अहम और प्रतिष्ठित लोग भी आते हैं और सबसे बड़ी बात यह भी है कि ये कैफा एक वर्ग विशेष की खास पसंद बताया जाता है, जहां दोपहर लंच के समय खासी भीड़ होती है। तो लिहाजा हमलावर ने अपना टारगेट दोपहर का रखा, जिसमें उसका मानना था कि इस समय भीड़ ज्यादा होगी। लेकिन जांच एजेंसियों के मुताबिक जो ये आईडी था वो संभवतः कंप्यूटर देखकर बनाया गया था, क्योंकि उसके अंदर लो इंटेंसिटी यूज की गई थी और उसको बनाने में भी वो पावर वो हमलावर नहीं दे पाए थे जिस पावर के चलते लोगों को ज्यादा से ज्यादा कैजुअलिटी होती। जांच एजेंसियों का मानना है कि इस पूरे प्रकरण के पीछे इस्लामिक स्टेट यानी आईएस से जुड़े हुए संगठनों के लोग हो सकते हैं, क्योंकि बेंगलुरु, कर्नाटक और उसके आसपास आईएस से जुड़े लोग इसके पहले भी बड़ी मात्रा में गिरफ्तार किए गए हैं या उनके द्वारा ही आसपास के इलाकों में इस तरह के विस्फोट किए गए हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो इस समय चल रहा है, इस समय भारत में चुनाव होने हैं और आतंकवादी संगठन चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा पैमाने पर लोगों में दहशत फैलाई जाए, लोगों के सामने ऐसे विस्फोट किए जाएं जिससे वो राजनीतिक प्रक्रियाओं में भाग न लें या ऐसी जगहों पर न एकत्र हों जहां पर वो ज्यादा से ज्यादा राजनीतिक विचारों का आदान प्रदान कर सकें। लिहाजा इस पूरे प्रकरण में जो आतंकवादियों का मकसद है वो संभवतः आतंक फैलाना और लोगों को ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुंचाना था, जिसके चलते लोग ऐसी जगहों पर इकट्ठे ना हो सके। फिलहाल जांच एजेंसियों ने ऐसे लोगों की धरपकड़ शुरू कर दी और बल्द और बहुत जल्द ही उस पूरे षड्यंत्र का पर्दाफाश कर दिया जाएगा।